कानपूर से एक और दर्शक हमारे से जुड़ गये हैं, राधा जी हमें कॉल कर रहा है, उनसे बातचीत करते हैं, राधा जी बताइए, क्या परिशानी है आपके साथ? मेरी मिसेश का नाम राधा सिंग, उनका हस्गेन बोल रहा है दिने सिंग, इनके उम्र बावन साल है, इनको एक हाइपर एसीडिती बनती है, और इनके मुह में, ओट में, जीर में, गले में जलन होती है, जलन और तुजुनाहट, और ये प्राब्लम बहुत देन से चल रही, 2011 11 चल रही है, मैंने बहुत ट्रीट्मेंट कराया है, जांचे भी कराई है, लेकिन कोई से नहीं मिल पा रहा है, जांचे कुछ निकलता है, इनका पीट बिलकुल साफ ही नहीं होता है, हाइपर एसीडिती बनती है, और उसकी वज़े से इनके दात घित रहे हैं, मसूरे बाह पा गरbers से नहीं मिल पा रहा है, डाक्तरो से करकर चख दिया हूँ, लेकिन कहीं देसकीं बहुत भर लेकिन कहीं, už साफ क्ँछ नहीं, निकलता है, उसकीं बॉलने है, ओ तो क्या उपार हैं, यह दर्द होता कहीं कमर में कहीं, उफ्थे में कहीं, कोई सीनी में ठीक है ठीक है आप मेरी बात समझ ले और लिख लें तो बहुत अच्छा है देखिए बहुत साल हो गए इनको बहुत दवाएं खाली अब भी खा रहे हैं चाहें तो खाते रहें लेकिन एक घरेले नसका आप लिख लें खुद बनाएं इनको इस्तमाल कराएं पहले दिन से फ वर आतें मेदा किड्नी की मरमत करता है और बहुत आसान है मेथी का दाना आप समझते हैं आपकी पत्नी भी समझते हैं पांच सो ग्राम लीजे पांच सो ग्राम यानि आदा किलो और एक रसायन आता है जिसे जैतून का रसायन कहते हैं जैतून का रसायन या एस्टेक हम आसान लेंग्वेज में समझाने के लिए नमक जैतून कहते हैं ये देखने में नमक जैसा लेकिन में नमकी नहीं होता ये 100-100 ग्राम लें और 500 ग्राम इसमें मिला दें मेथी में और पाउडर बना लें आदा चम्मच सुबा काने से पहले लें आदा चम्मच दुपैर काने से पहले आदा चम्मच रात को खाने से पहले पानी के साथ दें आप देखेंगे फाइदा तो ऐसा लएगा एक ही हफ़ते हम पूरा होगा लेकिन अब मेरी बात या दखना आट साल से आपको तकलीफ है या 12 साल से तकलिफ है तो ये जब तक ये नस्खा जो मैंने आपको बता है खतम ना हो जाए जब तक इन्हें रोकना नहीं ताके पूरे जड़ से ये ठीक हो सके और इनको इन सब बीमारियों से जो आपने जुमला बीमारिये मुझे बताएं इसे निजात मिल सके मादिप्रदेश से एक और कालर है पीक वर्मा जी ने हमें काल किया है जी बताएए क्या समस्या है आपके साथ में ये ऐफसी गार क्या है कि शरीर में हमेशा दार्द बना रहता है जी क्या उम्र है उम्र है उम्र है पर 52 52 ठीक है देखिए एक गौन के बारे मैं अक्सर बताता हूँ भारत के कौने कौने तक ये बात पहुची है और जिन लोगों ने इसको यूस किया है उनको फाइदा मिला है आप भी समझ लीजए के एक गौन आता है जिसे हम काला गौन कहते हैं या गौन सियाह कहते हैं या बलेक गम कहते हैं ये मिलता मुश्किल से नकली भी मिल जाता है असली ले और ये आदा आदा ग्राम सुबा शाम नाश्टे के बाद और रात तो खाने के बाद बगए चर्बी के दूस से देना शुरू करें और अगर आपको सो ग्राम भी मिल गया तो ये अपने खतम होने से पहले मरीज को रोग मुक्त करने की सलायत रखता है लेकिन ये कड़वा बहुत होता है और नकली बहुत मिलता है असली रेना है आपको तो आपको फायदा मुम्किन है और आपके साथ हमारी शुब कामनाई हैं उमीद करते हैं कि आपको भी अपने सवाल का जवान मिल गया होगा आयूस जी ने हमें कौल किया है उनकी क्या परिशानी है उनका क्या फ्रश्ण है आए जानते आयूसं जी सवाल करें मैं मेरे दादा जी को हरनिया का प्रॉब्लम है तो उनको आपर दर दोता है कभी-कभी ओम्र कितनी है उनकी? उनकी 75 है, हरनिया की प्रॉब्लम है दादा जी को जदिखें अगर ये कम है तो इसका निवारन हो सकता है बहुत जदा है तो जब बहुत जदा हो तो इसका आपरेशन भी करा सकते हैं लेकिन उनकी उमर कितनी है इस पर भी निर्वर करता है अगर थोड़ा सा है तो देखिए सौफ और धनिया धाई धाई सो ग्राम लें सौफ और ददियां, ढाई-ढाई सो ग्राम खरीदें और कलाउन जी का नमक सो ग्राम और इसमें पॉडर बना लें और आधा-धा चम्मच, छोटा चाय का चम्मच सुबा और शाम जिया करें, आपके दादा जी का अगर रोग बहुत जादा नहीं है तो ठीक होना मुम्किन है अयोद्या प्रसाज जी का कॉल हमें आया है उत्तर प्रदेश से उन से बातचीत करते हैं, अयोद्या जी क्या परिशानी है? रहादम हम को जो है, मास पे गाट हो पड़ा रहें है शरीर में, जी तो हम दाटर साथ से शला लेना चाहते हैं, उम्र किती हैं आपकी? अम्र हमारी ओवी प्रिप्टी टू जी और देखिए एक तो अनिमल फैट बंद कर दे, अनिमल फैट में चार चीज़े आती हैं, मास, जानवर का गोश्ट, और जानवर का दूद, जानवर का खी, और मक्षन, ये बंद कर दे सबसे पहले और जितना हो सके गरम पानी पीएं, पाँच बार गरम पानी पीना अनिवार ये है और इससे भी काफी फर्क पड़ता है, एक गंटा पैदल चले दूप में दूप हमारे लिए बहुत क्यमती है, हमें पता नहीं होता के दूप हमारे लिए क्या है और खाने में अपने जो भोजन बनता है उसमें इतना सारा रहसन और अदक जरूर डालें ये और काटे बनने से रुकेगी और चर्बी जिसम में नहीं रहेगी बाहर निकलती है एक नस्खा भी है आप जैतून का नमक नमक जैतून या रसाइन जैतून कहते हैं खरीदें और अधा किराम पानी में मिलाकर और एक लीबू निचोड़कर उसमें रोजाना एक बार या दो बार पीने से भी आपकी गाटों का पिगलना मुमकिन है तो वाकई में उमीद करते हैं कि आपको अपने सवाल का जवाम मिल गया होगा एक और दर्शक है मुझफर नगर से सीमा जी ने हमें कॉल किया है सीमा जी प्रश्न करें आँ नमस्कार मारूं नमस्कार जी मैं मेरी हकीम साब से बात करा जी हकीम साब सुन पा रहे हैं आपको सुन रहा हूं फर्माईए हकीम साब नमस्से मैंने आपके हां से मुझे शुगर के प्रॉब्लम में जैटून का सिर्का मंगाए था और उसके बाद से मुझे काफी रिलीफ है मुझे शुगर मेरी घट गड़ती थी बहुत जाद है और अब मेरे को मतलब घट नहीं रही है ना जादा बढ़ रही है काद मेरा टेस्ट हुआ है उसने मतलब गैतून का सिर्का के बाद मैं अपनी दवाई भी खाती हूं खाने के बाद जे मैं खा रही हूं तो उसमें रैंडम जो मेरा वापा उसमें 130 आई है और यह मेरे मेरे को रहता है और गुटने में और एडी में तो क्या मैं इसको ले सकती हूं गोंद सिया जो आप बताते हैं और दूसरी बात है मेरा उपरेशन होना है यूप्रेस का तो मैं मतलब यूप्रेस का मेरा उपरेशन की डेट मिली वी है मुझे चार दिन बात की तो मैं यह गोंद जो यह जैतून का सिर्का पी रही हूं यह मैं कब तक पी सकती हूं और उपरेशन के बाद कब स्टार्ट क के खुल जाएं जो उपरेशन होता है उसमें जो सरज्री होती उसमें टांके लगाler जाते हैं जब आपके खुल जाएं उसके बाद लेना ये Bहरें आ बहुत ही समझधारी की बात के इत्यgent सा जहीन बच्चीय बहुत कम होती हैं और मैं तो कहता हूं कि अब ये अगर कुछ द operation टल जाए तो यह जेतून का सिरका गाठों को भी गलाता है और नहीं टले तो फिर आप काला गौन भी आप बाद में लेना मंगा तो लीजे लेकिन बाद में लेना operation के बाद operation के बाद कमर में बहुत तकलिफ होती है जो injection लगता है ना बड़ा तरपती हैं महिला हैं तो उस वक्त जब दर्द नहीं जा रहा हो उस वक्त आप लेना शुरू कर देना अधा अधा गिराम दो बार डॉक्टर मना भी करें तो ले लेना यह हजार दवाओं पर भारी है और मैंने ऐसे लोगों को देखा है जो जिनका operation हुआ कमर में injection देते हैं वो दद किसी सूरत में जाता यह काले गौन से चला जाता है और बहुत जल्दी चला जाता है तो यह म परशक इस वक्त हमारे साथ है गिर्जा देवी जी ने हमें कॉल किया है स्वागत है कारिकरम में आपका सवाल कर सकती है आप अब पंखा बंद कर दिए पंखा आप की समस्या नहीं देखिए जिस उमर और जिस सावाद में आप बात कर रही हैं अंदाजा हो रहा है आपकी एज़ का यहां पर दद होना शायद अनिवारिय हो गया है पहिलाओं को और पुर्शों को भी एक पंच साल से आप जब तकलीफ में हैं तो मेरा आप से अनुरोद होता है कि प पांच महीने युनानी को दे के देखें कहां पांच साल कहां पांच महीने और यह जो गौन सियाह आता है जी काला गौन यह बहुत वजब का है कहीं भी असली मिल जाया चाहे सो दो सो ग्राम ही मिल जाया लेकिन यह सो दो सो ग्राम गौन अपने खतम होने से पहले आपको र बगएर चर्वी के दूस से पानी से या जूस से ले तो आपको फाइदा होना मुंकि ले एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं दीरच जी ने हमें कॉल किया है मुरादाबाद से दीरच जी सवाल कर सकते हैं आप हलो जी सवाल करें डॉक्टर साम नमचते हैं जी आदाब सर यह है कि जैसे मैं कभी कभी ज्यादा चलता हूँ तो मिनिममम भी चलता हूँ या फिर ज्यादा चलता हूँ तो मेरी सांस अचानक फोलने लगती है जी ऐसा क्यों होता है इसके लिए कोई दवाई हो तो बता दीज खून में चर्भी बढ़ने लगी है मेरी अनुभव के हिसाब से और चर्भी काटने वाली चीजें आप ले सकते हैं चर्भी काटती कटती है लहसन से हलाकि आपको ये बात बहुत जिल्दी होने लगी ये चालिस पैटालिस के बाद होता है तो चर्बी वाली चीजे एनिमल फैट बंद कर दें जैसे दूद, घी, मक्षन बंद कर दीजे और अपने खाने में इतना लहसन और इतनी अद्रक डलवाया करिए मैं खुद इस उमर में पांच से दस लहसन हो जाना खाता हूँ जब मेरे सामने खाना आता है तो पांच दस लहसन चिलेवे होते हैं और मैं एक निवाले में एक चबा के खाता हूँ ऐसे आप भी करिए ये एक अच्छा नुस्खा है और कुछ दवा रो मेटेर लेना चाहते हैं तो जैतून का सिरका खरीद लीजे और तीन तीन चमच सुबा शाम पानी में मिलाकर पिना बहुत तेज होता है ये चर्वी का दुश्मन होता है जैतून का सिरका दो तीन महीने लगा तार लें पैदल भी चला करें गरम पानी भी पिया करें अपना बहुत खायर लखें आपको फाइदा होना मुम्किन है